हेलो फ्रेंड्स, हेलो स्टूडेंट्स, आज हम फिर कर रहे हैं हमारे पास Meraki ऐप के ऊपर हमारी Practice, ठीक है। अभी तक हम 213 17 नंबर लाइन तक ऑलरेडी पैसे पढ़ चुके हैं, 18 19 तक, ठीक है। लेकिन हमने 13 तक तक अब बात कर ली थी, क्योंकि इसके अंदर हम हमारी जितने भी ऑपरेटर्स हैं उनके ऊपर बात कर ली थी हमने, ठीक है। डाटा टाइप्स के बारे में अंदर बात कर ली थी, उनको कन्वर्ट करने के बारे में बात कर ली थी कि डाटा टाइप्स को हम कितने हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हैं। ये लगभग हम 213 लाइंस के करीब प्रोग्राम को रन करवा कर पढ़ चुके हैं, इसके बारे में सीख चुके हैं। आज हम देखेंगे हमारे पास if else का जो पूरा कंसेप्ट है उसके प्रोग्राम को हम रन करवाएँगे। लाइन नंबर 214 से हम दोबारा क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं। आपको एक ही वैल्यू 14 दी गई है, बी आपको कहा गया कि 2 से डिवाइड करें। हमने कंडीशन 2 से डिवाइड करने की क्यों लगाई, क्योंकि आपको चेक करना है कि वो जो नंबर है, ठीक है, वो इवन है या ओड है आपके पास, ठीक है। उस नंबर को चेक करने के लिए हमने ऐसा किया। अब इवन या ओड चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा, किसी भी नंबर को आप क्या करते हैं, 2 से डिवाइड करते हैं। अगर 2 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर आपका 0 आ जाए, और ये हमने परसेंटेज का जो सिंबल है वो रिमाइंडर बताता है आपको, ठीक है। अगर रिमाइंडर 0 आ जाए it means आपके पास वो इवन है, अदरवाइज वो ओड है। तो वही हमने लगाया कि अगर v is equal to zero आ गया then even, otherwise else means odd हो जाएगा आपके पास। तो यहाँ से आपके पास 14 है, आपको क्लियर है कि कंसेप्ट इवन आएगा आपके पास। आगे देखें, ए सिक्सटी फोर प्रिंट करें मीन्स 64 का क्यूब रूट, ये तो हम ऑपरेटर्स की थोड़ी Practice कर रहे हैं, ठीक है। 4 आ गया। ए सिक्सटी फोर ए का स्क्वायर रूट करें, ये आपके पास 8 आ जाएगा। A sixty four zero point five के साथ करें, ये भी स्क्वायर रूट आपके पास 8 आ जाएगा। ए ट्वेंटी सेवन आप इसका क्यूब रूट करें, ठीक है, वन बाई थ्री के साथ है, ये आपके पास 3 आ जाएगा। A sixty four zero point five के साथ इसका प्रोग्राम करें, ठीक है, ये आपके पास 8 आ जाएगा। तो अब देखते हैं इस प्रोग्राम को हम रन करवाते हैं और देखते हैं पाँच छः लाइंस के अंदर हमारे पास क्या आया। इवन ये देखिए आपके पास three point nine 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 six आ रहा है, eight point zero, eight point zero, three point zero, eight point zero ये आया। ये हमने क्यों किया ऐसा, आपके पास 64 वाले कंसेप्ट के अंदर यहाँ वन बाय थ्री कर रहे हैं, ठीक है, आपके पास six three point nine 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 six आ रहा है, और इसी प्रोग्राम को हम बाकी पर करके देख रहे हैं, 27 पर करके देख रहे हैं, 3.0 आपके पास बिल्कुल क्लियर आ रहा है, ठीक है, दोनों में कोई फर्क नहीं आ रहा। इन दोनों के अंदर बीच में आपके पास क्या डिफरेंसेस रहेंगे, क्या कारण रहा कि आपका जब आपने वन बाई फोर का क्यूब रूट किया, 64 का क्यूब रूट कर रहे हो, ठीक है, तो आपके पास एक अलग कंसेप्ट आ रहा है। लेकिन मान लीजिए अगर आप 125 का कर रहे हैं तो देखिए four point nine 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 something आ रहा है, ठीक है? <clears throat> और आप ट्वेंटी सेवन का कर रहे हैं, थ्री पॉइंट ज़ीरो आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है आपके पास? ठीक है, इसका रीजंस क्या चीज़ है कि आपकी जितनी बड़ी वैल्यूज़ होती चली जाएँगी उनके क्यूब रूट्स उतने ही उस नंबर के नज़दीक आने के अंदर पॉसिबल्स नहीं हो पाते हैं हमारे लिए। ठीक है, उनकी जो वैल्यूज़ क्या है वो पॉइंटों के अंदर कैलकुलेट करते हुए वहाँ इन वैल्यूज़ को गड़बड़ क्रिएट करते हैं, ये प्रॉब्लम्स आती हैं हमारे पास। तो 64 का यहाँ पर three point nine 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 आपका लास्ट में सिक्स तक दे दिया गया आंसर कि ये अप्रोक्सीमेशन इनके आंसर पॉसिबल है आपके पास। ठीक है, it means near about four. और अगर आपके पास यही वैल्यूज़ 0.3 पर होती तो आपका कुछ और आंसर होता, और zero point three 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 means मान लीजिए डैश डैश करके हम छोड़ देते हैं तो आपकी एरर दे दी कि डैश डैश को ये रीड नहीं करता, डैश डैश हटा दिया तो इसने वही नज़दीक ले गया फोर के। जितना आप इस वैल्यू को कहता बढ़ाते चले जाएँगे, ठीक है, उतनी ही इस वैल्यूज़ के बारे में बढ़ती चली जाएँगी, ठीक है, और नज़दीक चला जाता रहेगा। और अगर आप इसके अंदर मीन्स मान लीजिए अगर हम by chance one by three direct लिख देते हैं तो आपके पास ये twenty one point three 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 हो गया। ठीक है, ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि इसने वन के साथ इसका ऑपरेशन किया, फिर उसको थ्री से डिवाइड किया, वन के साथ पावर इसकी की, ठीक है, क्यूब रूट वन एथ रूट इसका जो बनना है वन बाई वन वो वन ही हो गया, और वन बाई थ्री फिर उसको मीन्स सिक्सटी फोर को थ्री से डिवाइड कर दिया, इसलिए हमने इसको क्या किया, ब्रैकेट के अंदर बंद कर दिया और आपके पास ये आंसर दे दिया। क्लियर। अब हम इसके कमेंट को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। आपके पास ये जो ऑपरेटर्स की वैल्यूज़ हैं इन सारी को हमने ख़त्म कर दिया। ठीक है, यहाँ तक आपके पास। आगे हमारे पास मेनली जो इफ़ की कंडीशन पर काम चलेगा हमारा, <clears throat> मार्क्स हंड्रेड, ठीक है, और if marks seventy five print A आपका करें, एलिफ मार्क्स अगर आपके पास 75 से ग्रेटर है तो ए प्रिंट हो जाए, लेकिन उस पर भी कंडीशंस आगे आपको चेक करें कि अगर मार्क्स 35 से ग्रेटर देन और 75 से लेस देन है तो प्रिंट बी हो, एल्स अगर प्रिंट आपका अदरवाइज क्या कर दे उसको फेल कर दे। क्योंकि हम मार्क्स हंड्रेड है तो आपको क्लियर है इस कंसेप्ट का आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा। ठीक है, और इसी केस को दोबारा किया गया, मार्क्स 95 <clears throat> Greater than equal than then A सत्तर से और पचासी के बीच में हो तो बी प्रिंट करें, पचास और सत्तर के बीच में हो तो सी प्रिंट करें, पैंतीस और पचास के बीच में हो तो डी प्रिंट करें, अदरवाइज फेल। मीन्स कितनी ही कंडीशंस आपने लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं, ठीक है। आपको पता है इसमें भी आपके पास क्या आ जाएगा, प्रिंट ए आ जाएगा। अब देखते हैं ए ए आपके पास प्रोग्राम का रन करके आ रहा है। हम यहाँ पर हम मार्क्स को चेंज कर देते हैं, ठीक है, हम इनके बीच के मार्क्स ले लेते हैं। सेवेंटी बी आ गया आपके पास, थर्टी थ्री फेल आ गया आपके पास लिखा हुआ, क्योंकि थर्टी फाइव से कम मार्क्स हैं ये, ठीक है। सेवेंटी एट आपके पास सेवेंटी फाइव से ज़्यादा हो गया तो ए आ गया। और यहाँ अगर हम देखें नाइन्टी फाइव के अंदर फिफ्टी नाइन, क्योंकि ये सी आ गया, क्योंकि ये थर्टी फाइव और सॉरी फिफ्टी और सेवेंटी के बीच में है, इसलिए यहाँ पर प्रिंट होकर के आ गया आपके पास सी आ गया। क्लियर? इस तरीके से आपका ये प्रोग्राम काम करेगा। आगे हम देखें इसी प्रोग्राम को आगे हम करवाते हैं, ठीक है। इफ़ और एल्स के प्रोग्राम का था। आगे देखिए मार्क्स 87, अगर मार्क्स 75 से ग्रेटर देन है print B, if marks is greater than 85 then print A. आपके पास देखिए बी प्रिंट होकर आ रहा है, क्यों? क्योंकि मार्क्स 75 से ग्रेटर देन है। ए बी थ्री और टू असाइन किए गए हैं आपके पास, अगर दोनों इक्वल हैं, ठीक है, अगर दोनों इक्वल हैं, मैं यहाँ पर इनको थोड़ा सा बाउंड कर देता हूँ, यहाँ तक कमेंट बना दिया। अगर दोनों इक्वल हैं तो सेम नंबर आ जाए प्रिंट एलिफ, अगर ग्रेटर है तो ए ग्रेटर नंबर आ जाए, एल्स अगर बी ग्रेटर नंबर है तो आपके पास, ठीक है, बी ग्रेटर नंबर आ जाए, अगर नहीं अदरवाइज तो प्रोग्राम को रन करवाया हमने, ए ग्रेटर नंबर आ गया आपके पास, ठीक है, क्योंकि ए बड़ा था। बाई चांस मैं यहाँ थ्री की जगह वन कर देता हूँ तो देखें क्या आ रहा है आपके पास, बी ग्रेटर नंबर आ गया आपके पास। और मान लीजिए मैं दोनों ही नंबर को वन कर देता हूँ तो आपके पास क्या आ गया, सेम नंबर लिखा हुआ मिल जाएगा आपको। क्लियर? ये एलिफ का कंडीशन जो हमारे पास एक जाल बनाता है कि कितनी ही कंडीशंस आपको चेक करनी हो, ठीक है, उन सभी को चेक करवाने के अंदर हमारी ये हेल्प करता है। क्लियर? यहाँ तक का हम कंसेप्ट को कमेंट के अंदर बनाकर हम आगे पर चलते हैं हमारे पास, ठीक है। मान लीजिए नेम पाइथन लिखा गया है, क्या पूछा जाए कि आपके पास इसको क्या करना होगा, ठीक है। ये आप देखिए हमारे पास पाइथन और नेम को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया फाइव बार, तो पाइथन आपके पास फाइव टाइम्स लिखा हुआ आ जाएगा। आप देखें स्पेस दिखाई दे रहा है आपको इसके बीच में, क्योंकि स्ट्रिंग के बीच में डबल कोट के बीच में जैसा होगा वो वैसा ही लिखा मिलेगा। अब मैंने कोई स्पेस नहीं छोड़ा, तो ये देखें बिल्कुल कंटिन्यू फॉर्म के अंदर आपके पास पाइथन लिखा हुआ मिल रहा है आपको, ठीक है। अगला first name Vijay, last name Bansal, मैंने पहले स्पेस दिया तो first name plus last name दोनों को ऐड कर रहा है ये, ठीक है, स्ट्रिंग्स को दोनों को ऐड कर दिया। मैं बाई चांस यहाँ से स्पेस हटा देता हूँ तो ये देखिए विजय बंसल को इकट्ठा लिख देगा ये। क्लियर? इस तरीके से इसका काम कर रहा है ये।
<clears throat> अब यहाँ तक हम क्या करते हैं, कमेंट बना देते हैं हमारे पास कि ये कमेंट बन गया हमारे। नेक्स्ट मैंने एक मिड डे मील के ऊपर बनाया हुआ है, एमडीएम के अंदर मैं नेम डे लिखूंगा, ठीक है। नेम डे का एक आपका हमने असाइन कर दिया M D M is equal to name day. Name day आपके पास वेडनेसडे दे दिया मैंने, ठीक है। अगर नेम डे मंडे है तो मैंने कहा प्रिंट राजमा चावल। नेम डे अगर ट्यूसडे है तो प्रिंट पाव भाजी। नेम डे अगर वेडनेसडे है तो प्रिंट छोले भटूरे। नेम डे अगर आपके पास थर्सडे है देन डोसा। एलिफ अगर नेम डे फ्राइडे है तो लिट्टी चोखा। एलिफ अगर सैटरडे है तो थपका। एलिस पोहा, ठीक है। इट मीन्स संडे आपके पास। तो मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, जैसे मान लीजिए आपने देखा कि ये छोले भटूरे लिखा आ रहा है और मैं यहाँ नेम डे चेंज कर देता हूँ, वेडनेसडे की जगह मैं इसको संडे कर देता हूँ, ठीक है। मैं पहले कैपिटल संडे के साथ करता हूँ, देखिए पोहा आया लिखा हुआ, और यहाँ स्मॉल एस के साथ करता हूँ तब भी पोहा लिखा मिला। और मैं अब क्या करता हूँ, मंडे लिखता हूँ, ठीक है, लेकिन कैपिटल एम के साथ, तो देखिए पोहा लिखा मिला। इट मीन्स क्यों? क्योंकि आपके पास यहाँ मैंने आपको बताया केस सेंसिटिव है। दो सौ अड़सठ नंबर लाइन के अंदर आप देखें यहाँ एम कैपिटल है और ये मैंने यहाँ जो साइन की हुई वैल्यू वो स्मॉल एम के लिए की हुई है। हाँ, अगर मैं यहाँ आपके पास स्मॉल एम कर दूंगा 268 लाइन के अंदर, ठीक है, अब देखें प्रोग्राम को रन करवा कर तो आपके पास क्या मिला, राजमा चावल, मीन्स पहला केस आपके पास अराइज हो गया। क्लियर? इस तरीके से आपने इनको कर, पर काम करना है। <clears throat> आगे देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट, ये एलिफ की कंडीशंस के ऊपर ही चल रहे हैं हमारे पास। A B C five two three means A five है, बी सी थ्री है। मुझे चेक करना है कि कौन सा नंबर ग्रेटर देन है, तो मैं कंडीशंस के अंदर कंडीशन को चेक कर रहा हूँ। मुझे तीन ऊपर क्या था आपके पास, इफ और एल्स के अंदर मुझे अलग अलग कंडीशनों को जोड़ना था, ठीक है ना। मुझे इफ और एल्स की कंडीशनों में अलग अलग कंडीशनों को जोड़ना था। यहाँ मुझे क्या करना है, इफ के अंदर हम इफ का जो जाल बनाते हैं, नेस्टेड इफ करते हैं, वो आपके पास हम क्या किस लिए करते हैं कि अगर कंडीशन चेक पहली ट्रू हो तो फिर आगे कंडीशन चेक करने के लिए। तो आप देखिए यहाँ पर दो सौ तिरासी नंबर लाइन के अंदर वैल्यू साइन कर दी, दो सौ चौरासी नंबर लाइन के अंदर अगर ए बी से बड़ा है, अगर ए बी से ट्रू है, ठीक है, तो फिर क्या करे, ए सी को चेक करेगा। इंडेंटेशन के साथ मैंने उसको आगे लिखा, तो अगर ए सी से बड़ा हो जाए तो ये प्रिंट कर जाए आपके पास। अगर एल्स मीन्स ए सी से बड़ा ना हो, इट मीन्स क्या हुआ आपके पास सी नंबर बड़ा हो गया, ठीक है, तो ये ग्रेटर करे। जैसे यहाँ पर सी अगर आपका सिक्स होता, अब इस केस के अंदर आपको क्लियर है क्या नंबर आएगा, ए बी से भी बड़ा है और सी से भी बड़ा है तो आपके पास ए इज़ ग्रेटर लिखा आएगा, ए इज़ ग्रेटर लिखा रहा है। बाई चांस हम क्या करते हैं, यहाँ पर सिक्स कर देते हैं। पहली कंडीशन तो ट्रू है, फिर आगे कंडीशन चेक की, क्या ए आपके पास सी से ही बड़ा है, ठीक है, नहीं, वो ए बड़ा नहीं है, तो उसने क्या कर दिया, एल्स सी इज़ ग्रेटर लिख देगा, सी इज़ ग्रेटर आ गया लिखा हुआ, ठीक है। और मान लीजिए अगर एल्स, एल्स का मतलब यहाँ आपकी जो ऊपर लिखी कंडीशन है वो झूठी हो, इट मीन्स बी ही आपके पास बड़ा हो, मान लीजिए बी सात है आपके पास, ठीक है, <clears throat> तो ए इज़ ग्रेटर या सी इज़ ग्रेटर, यहाँ नहीं, वो आपका ये वाला जो इफ़ वाला केस है वो यहाँ से आपके पास क्या हो गया, गलत हो गया, फिर वो इस एल्स पर चला गया डायरेक्ट, क्योंकि ए इज़ ग्रेटर देन ये झूठ हो गया। एल्स में अब क्या करेगा, मीन्स आपका ये मीन्स केस चेक कर रहा है फॉल्स के लिए, ए तो छोटा है ही, अब बी और सी को चेक करना है, बी सी से बड़ा है, अगर बी सी से बड़ा है तो बी इज़ ग्रेटर आ जाए, अदरवाइज सी इज़ ग्रेटर आ जाए। तो आप देखिए इस प्रोग्राम को रन करवाएंगे, बी इज़ ग्रेटर आ रहा है, ठीक है, और अगर बाई चांस मैं सी को आठ ले लेता हूँ तो देखिए सी इज़ ग्रेटर आ गया आपके पास। क्लियर, इस तरीके से आपने इसके ऊपर काम करना है। ऐसे ही सेम आपके पास दोबारा फिर फोर टू सेवन वैल्यूज पर लिया गया, सेम इसी प्रोग्राम को आपके रन करवाया गया है, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पर इस प्रोग्राम को अगर बंद कर देता हूँ, आगे चलते हैं हम इसके अंदर। क्लियर, अब यहाँ देखिए आप रन कर रहे हैं, नव गुरुकुल आ रहा है, क्लास इंटीजर 20.0 आ रहा है। देखते हैं इस प्रोग्राम के अंदर करके क्या आ रहा है आपके पास, क्यों आया ऐसा। प्रिंट नव, ठीक है, स्लैश टी, स्लैश टी क्या करता है, स्पेस जनरेट करता है, ठीक है। और अगर आपके पास यहाँ टी की जगह एन हो तो देखिए क्या नव और गुरुकुल मीन्स दोनों को अलग अलग लाइन के अंदर वो लिख कर जनरेट करवाता है आपको। क्लियर, ये चीज़ करता है। एट ट्वेंटी फिर फ्लॉट कर दिया, फ्लॉट कर दिया मीन्स डेसिमल नंबर हो गया आपका। प्रिंट ए की टाइप बतानी है मुझे, अब ए की जो टाइप है वो तो फ्लॉट हो गई है आपके पास, ठीक है। और फिर मुझे क्या करना है, ए की टाइप बतानी है और बी आपके पास प्रिंट करवाना है। बी क्या चीज़ है, फ्लॉट बनाया मैंने ट्वेंटी पॉइंट जीरो, लेकिन ए की टाइप बतानी है। ए क्या चीज़ है यहाँ पर, ट्वेंटी मीन्स इंटीजर है आपके पास, तो उसकी तो इंटीजर ही रहेगी क्लास ट्वेंटी पॉइंट जीरो। हाँ, लेकिन अगर मैं बाई चांस यहाँ बी की फ्लॉट, बी के बारे में पूछना चाहता हूँ, मान लीजिए बी लिख देता हूँ, तो देखिए फ्लॉट आ जाएगा आपके पास। क्लियर, इस तरीके से आपने इस प्रोग्राम को रन करवा लेना है, ठीक है। मैं यहाँ से इनको कमेंट के अंदर से हटा देता हूँ। क्लियर, ये लाइंस आपको आ रही हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे पास प्रोग्राम के अंदर ऊपर की तरफ, ठीक है, कुछ मल्टीपल कमेंट्स थे, उनको हमें करना है सेट। ये लीजिए, ये आपके पास ये पूरा प्रोग्राम, ठीक है। मैंने अभी तक आपके साथ तीन चार वीडियो शेयर की हैं। ये हमारी चौथी है Meraki पर Practice की, ठीक है। आप सभी इनको ऊपर Practice कर सकते हैं आराम से, और मैं आपको प्रोग्राम भी दोबारा एक बार सारा रन करवा के दिखा देता हूँ, ठीक है। सारे के सारे रिजल्ट्स आपको इकट्ठे मिल जाएंगे। Clear. Hello world, I am Vijay Bansal, ये सारे के सारे क्लियर। इस तरीके से आपके पास ये आंसर मिल जाते हैं, ठीक है। Okay, thank you friends, thank you students. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों से इसको जरूर शेयर करें। अन्य किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम के लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरा YouTube channel VijayJakhal BansalMath को नहीं सब्सक्राइब किया है तो please subscribe my YouTube channel VijayJakhal BansalMath. Okay, thank you friends, thank you student.